हेलो मेरे फूडीज, cookified with rani में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं करूंगी, बल्कि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक review. तो मैंने यहाँ पर ले लिया है wonderchef Nutriblend, जो कि black में है और इसके अंदर आपको दो जार मिलेंगे। अब इसे खोल लेते हैं। इस बॉक्स के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं ना, उसको पहले हम बाहर निकाल लेते हैं। और मुझे ना sanjiv kapoor सर का ऑटोग्राफ भी मिला है और वो कहाँ मिला है वो ना मैं आपको आगे वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। और ये है जार के दो ढक्कन, और ये क्यों मिले हैं ये भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। और ये है बुक। तो पहले ना मैं ये बॉक्स को हटा देती हूँ क्योंकि ये कुछ ज़्यादा जगह घेर रहे हैं। हाँ, तो ये है बुक। इसके अंदर ना आपको sanjiv kapoor सर की बहुत सारी रेसिपी मिलेंगी। आपको जो भी बनानी है ना, हर एक तरीके की रेसिपी है इसके अंदर। इसमें जितनी भी रेसिपी दी गई है ना, वो आप जार के अंदर बना सकते हैं। जैसे आप इसके अंदर चटनी बना सकते हैं, जूस बना सकते हैं, शेक बना सकते हैं। को अब हम साइड में रख देते हैं। और ये है बड़ा वाला जार, तो इसे पैकेट से बाहर निकाल लेते हैं। ये जार आपको इस तरह से ट्रांसपेरेंट में मिलेगा। आप जो भी जार के अंदर डालेंगे ना, वो आसानी से देख सकते हैं कि वो कैसे चल रहा है। तो अब इसे खोल के भी मैं आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर ना आपको इस तरह से चार ब्लेड मिलेंगे। तो अब ढक्कन बंद कर देते हैं और इसे साइड में रख देते हैं। अब देखते हैं दूसरा जार, इसे भी पैकेट से बाहर निकाल लेते हैं। तो इसके ऊपर लगा हुआ है ये छोटा वाला जार, इसे भी मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। आप ना इस छोटे वाले जार के अंदर चटनी पीस सकते हैं, जैसा पुदीना की चटनी, हरी चटनी, टमाटर की चटनी, कोकोनट चटनी, आप ऐसी चटनी इसके अंदर पीस सकते हैं। लेकिन आप इसके अंदर ना खड़े मसाले नहीं पीस सकते हैं क्योंकि जो जार की बॉडी है ना वो प्लास्टिक में है और वो टूट सकती है। सोच रहे होंगे कि ये तो गोल में है, ये खड़ा हो सकता है या नहीं। और ये देखिए, ये इस तरह से खड़ा हो सकता है, ये नहीं गिरेगा। और चटनी पीसने का जो जार है ना, उसके अंदर आपको दो ब्लेड दिए गए हुए हैं इस तरह से। जार को बंद कर देते हैं और इस तरह से ना आप इसको इसके ऊपर रख कर पीस सकते हैं। जो ये वायर बंद है ना, इसको भी खोल लेते हैं। और जो इसका तार है ये भी बड़ा है, छोटा नहीं है। और ये है बड़ा वाला जार। इस जार के अंदर ना आप शेक बना सकते हैं, जूस बना सकते हैं। जो इन दोनों जार के ढक्कन है ना, आप उन्हें आपस में चेंज भी कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आपको दो ब्लेड वाला चाहिए तो आप उसे बड़े जार में लगा सकते हैं। और आपको ना ये दो ढक्कन अलग से मिलेंगे। ये प्लेन वाला ढक्कन है ना, उसे हम लगा देंगे जूस वाले जार में। ये दूसरा वाला है उसे हम लगा देंगे चटनी वाले जार में। जो ये दोनों ढक्कन है ना, उसे आप चेंज कर सकते हैं क्योंकि दोनों का जो साइज़ है ना वो सेम ही है। ये प्लेन वाला ढक्कन है ना, जैसे कि आप इसमें शेक बना रहे हैं या फिर जूस बना रहे हैं तो आप इसको इस तरह से बंद करके फ्रिज में रख सकते हैं। या फिर आपने इसके अंदर जूस बनाया है तो आप इसको ना इस तरह से बंद करके कहीं पर भी लेके जा सकते हैं ग्लास की तरह। और जो ये छेद वाला ढक्कन है, अगर आप चटनी बना रहे हैं तो आप इसे इस तरह से बंद करके रख सकते हैं, फ्रिज में रख सकते हैं। इस बड़े वाले जार में जो कि जूस का जार है उसमें हम जूस बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है जार। अब इसके अंदर डाल देंगे चुकंदर। चुकंदर को ना मैंने छोटे टुकड़ों में ही काटा है। डाल देंगे इसके अंदर गाजर। गाजर को भी ना मैंने छोटे टुकड़ों में ही काटा है।
अब डालेंगे फ्रेश और खुशबूदार पुदीना के पत्ते। अगर आपको पुदीना नहीं पसंद है ना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब डाल देंगे आंवला। बस जूस बनाने के लिए ना मैं यही चीज़ें डालूंगी। अब जार का ढक्कन बंद कर देंगे। मैंने आपको कहा था ना कि मुझे sanjiv kapoor सर का ऑटोग्राफ भी मिला है और वो ये रहा। इसके ऊपर ना आपको उनके सिग्नेचर भी मिलेंगे। आपको क्या लगा कि मैं क्या असलियत में मिल गई उनसे? कहाँ से कुछ लोगों को नहीं पता है कि इसका स्विच कहाँ है। आप ऊपर नीचे देखोगे, साइड में देखोगे, कहीं तो स्विच दिख जाए तो वो कंफ्यूज ही हो जाएगा कि ये चलेगा कैसे जब स्विच ही नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, जो ये आप गोल सी चीज़ देख रहे हैं ना, इसके ऊपर हम जार को रख देंगे। हल्के हाथों से ना हम इस तरह से जार को नीचे करेंगे और ये ना इस तरह से चल जाएगा। मतलब ये चीज़ है डायरेक्ट। पहले ही स्विच ऑन मत कर देना, जब आप जार को इसके अंदर लगाओगे ना स्विच को तभी ऑन करना। मैं ना आपको इसकी आवाज़ भी सुनाती हूँ। इस तरह से ना आपको इसकी आवाज़ सुनाई देगी। इन सभी चीज़ों को पीसने में ना थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा है। सभी चीज़ें पीस चुकी हैं और आपको ना डायरेक्ट जार को नहीं निकालना है, पहले स्विच को बंद करना है, उसके बाद ही जार को निकालना है। और ये देखिए चुकंदर और बाकी की जो सारी चीज़ें थी ना वो पीस चुकी हैं। तो अब इसे हम छान लेंगे। मैंने ले लिया है यहाँ पर बोल और छन्नी। छन्नी के अंदर हम डालेंगे सारा चुकंदर। तो इस तरह से इसे छान लेंगे। ये चुकंदर की वजह से कितना लाल लाल निकला है ना, और ये ना आपके शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और ये खून की कमी को पूरा भी करता है। तो सारा जूस मैंने छान लिया है और इसकी वजह से ना ये देखिए मेरे हाथ भी कितने लाल लाल हो चुके हैं ना। तो अब इसको हम ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो मैंने ले लिया है यहाँ पर कांच का ग्लास। अगर आप किसी भी चीज़ में कलर नहीं डालते हैं तो आप ना कलर की जगह चुकंदर का रस डाल सकते हैं, इससे भी ना बहुत अच्छा कलर आएगा। ग्लास को तो मैंने जूस से भर दिया है और इसके ऊपर मैं रख दूंगी एक पुदीना की पत्ती। ये लीजिए चुकंदर, आंवला, पुदीना और गाजर का जूस बनकर तैयार हो चुका है फिर review के साथ। अगर आपको मेरा ये review और जूस दोनों ही पसंद आए हो ना तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये दोनों चीज़ें कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। ज़्यादा से ज़्यादा ना आप इसे शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।